कि अच्वाइब कि अच्वाइब कि अच्वाइब कि अच्वाइब कि मैंने अभी आपको जो यह हम लेक्चर कर रहे हैं अब लेक्चर नंबर टैन कर रहे हैं कपैस्टर का इस लेक्चर के अंदर हमने कपैस्टर का पेटेंशल केलकुलेट करना सीखना है हाउ टू कैलकुलेट पेटेंशल ऑफ दा कपैस्टर किसी भी कपैस्टर का पेटेंशल बच्चो कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो मैं आपको टकनीक सिखाऊंगा यह शॉडपकट है यह शॉडपकट फैस जог मैं आज आपको करवानी है कि किसी भी कपैस्टर का पिटेंचल केल्कुलेट करने की शॉडपकट जो हैं वच्चों मैंने आज आपको करवाने मैं सबसे पहली ट्रिक देखो क्या है पोटेंशल डिवाइट रूल कि क्या होता है जैसे एक बेटरी का पेटेंशल मेरे पास 10 वॉल्ट है जैसे एक बैटरी का पेटेंशल हम कैसे कैलकुलेट कैसे डिवाइड करेंगे वह बात कर रहे हैं अगर बच्चो इस बैटरी का पेटेंशल हमारे पास 10 वोल्ट है तो देखो इसके एक एंड का पेटेंशल अगर मैंने 10 वोल्ट लिखा तो दूसरे एंड का पेटेंशल क्या हो जाएगा इसका जीरो वोल्ट अगर बच्चो एक एंड का पेटेंशल मेंने 20 वोल्ट लिखा तो दूसरे एंड का पेटेंशल कितना हो जाएगा येस यनि कहने का मतलब दोनों एंड का पेटेंशल का डिफरेंस इसके एक्वल आना चाहिए है और ये बात याद रखनी है आपने हमेशा जो पॉजिटिव वाला होगा वो जादा होगा पेटेंशल जो नेगेटिव वाला होगा वो पेटेंशल कम होगा अगर मैंने इसको जीरो मान लिया तो ये वाला एंड का पेटेंशल कितना होगा येस बच्चो इस एंड का potential कितना होगा अगर ये 0 हो गया तो ये वाला कितना होगा माइनस 10 क्योंकि 0 वोल्ट में से अगर आप माइनस 10 वोल्ट करते हो तो 0 मैनस मैनस प्लस 10 तो इस एक्वल टू 10 वोल्ट हो जाएगा येस बच्चो आपको क्लियर हो गया potential को कैसे डिवाइड किया जाता है अब बच्चो मैं आपको question को solve करने की टिकनीक बता रहा हूं ऐसे potential को हम कैसे डिवाइड करके questions को solve करेंगे सबसे पहला question मैं आपको ड्रॉ कर रहा हूं यहां पर मैं इसको रब कर रहा हूं राइड राउन सबसे फर्स्ट कोश्चन question number one बैटरी है देन एक कपेस्टर है एक यह कपेस्टर है एक बैटरी है फिर मेरे पास एक बच्चो बैटरी जिसका potential ट्विंटी वोल्ट इसके बाद बच्चो अगेन मेरे पास यहां पर कपेस्टर है अगेन बच्चो मेरे पास यहां पर एक कपेस्टर है फिर एक बच्चो मेरे पास बैटरी है यह पोटेंशल टैन वोल्ट है यह कपेस्टर फॉर माइक्रो फैरेट है यह पोटेंशल फाइव वोल्ट है यह कपेस्टर टू माइक्रो फैरेट है यह पोटेंशल ट्विंटी वोल्ट है यह कपेस्टर टू माइक्रो फैरेट है यह पोटेंशल टैन वोल्ट है कि येस बच्चो कोश्चन है फाइंड है चार्ज ऑन इच के पैस्टर फाइंड चार्ज ऑन इच कपैस्टर तो बच्चो हमने हर एक कपैस्टर पर हमने चार्ज पता करना है तो दिखो इसको कोश्चन को सॉल करने की टेक्नीक बता रहा हूं टेक्नीक समझो क्या है बच्चो सब्ते पहले तो आप सब भी बैटरी में से old बड़ी बैटरी देख लो कौन सी है यह अधिक म्लेट की कि इसी vivid को के पोटेंशिए को डिवाइड करो कैसे करेंगे एक एंड का पोटेंशियल अगर जीरो हुआ तो दूसरे एंड का पोटेंशियल कितना हो जाएगा बोलो 20 वोल्ट बचो जब तक वायर के साथ कपैस्टर नहीं लगा होता पोटेंशियल सेम रहता है यह 0 वोल्ट है यह पूरी यहां तक 0 वोल्ट रहेगा किसी को कोई डाउट है यहां तक मैंने जो यह स्टैप किया है बच्चो एक बार एक कोशन अगर आपने अच्छी तरह समझ लिया उसके बाद सारे कोशन आप खुद कर सकते हो ठीक है बच्चो यहां तक समझ आ गया है इसके बाद देखो अगर बच्छो यह जीरो डोल्ट है तो यह बैटरी का एंड कितना होगा बताओ जल्डी से मिज़्टा जल्दी से अगर यह 0 है तो यह कितना होगा तो यह यह पाईव वोल्ट होगा के नहीं क्योंकि फाइव माइनस जीरो किसके एकको लोगा इसी तरह बच्चो अगर यह जीरो वॉल्ट है तो इस बैटरी का दूसरा एंड का प्टेंशिल कितना होगा कौन बताए गए अरे वेरी गुट इस माइनस टैन वॉल्ट क्योंकि जीरो माइनस माइनस प्लस टैन करोगे तो यह तैन वॉल्ट आजएगा अगर यह जीरो वॉल्ट है तो इस बैटरी का एंड का प्टेंशिल कितना हो जाएगा और वेरी गुट यह टैन माइनस जीरो बड़े में से चोटा माइनस करना अब बच्चों आप यह देखो हर एक कपैस्टर का प्टेंशिल डिफ्रेंस पता लग गया कैं नहीं लगा यह सबसे पहला कपैस्टर देखो आप सबसे पहला कपैस्टर यह इस कपैस्टर के दोनो एंड का प्टेंशिल कितना एक का ट्वंटी है एक का फाइव है तो इस कपैस्टर का प्टेंशिल डिफ्रेंस कितना हुआ यह बच्चों पहले वले कपैस्टर का प्टेंशिल डिफ्रेंस कितना हुआ 15 हो गया तो इससे आप पतेंशल पता कर सकते हो किसी भी उसका पता लग गया ना पहले एक पैस्टर का पतेंशल कितना है 15 वोल्ट अब बच्चो अगर तुम्हें पता है तो क्यों क्या होता है आग तो अगर मेरे इस पता करना उसक्राइल ना है कितना चाहर्य है मालो चाहर्ज भीonut तो पता कर लिए पैस्टेंश कितनी है स्वे इस इडिफरेंस कितनां को कि इस थर्टी माइक्रो को बागcular टो कि पता हूं हुआ है और भेम कि एक मिनिट यह वले का प्टेंशिल डिफ्रेंस पता आपको कितना है इसका प्टेंशिल ट्वंटी इसका टैन तो इस पर अगर चार्ज निकालना है तो कितना होगा इंटु वी कितना है टू प्टेंशिल कितना है ट्वंटी मैनस मैनस प्लस 10 कितना आगया बच्चों एक चार्ज पतेंशिल आप बड़े असानी से पता कर सकते हो यह बहुत अच्छी टेक्निक जो मैंने आपको बताई आप बच्चों अगर यह 20 वोल्ट है तो यह सारा 20 वोल्ट हो गया अब इस कपेस्टर का बताओगे जरा चार्ज क्यों थ्री कितना होगा यह एस एनी स्टुडेंट सी इंटू वी सी गिए फोर ट्वंटी माइनस 10 सब्सक्राइब करेंगे अगर आपको समझ आया तो आप बड़े बड़े कोश्चन बड़े इसली सॉल्व करोगे कलम एस सी वरमा डिसकस करेंगे बैचा करते हैं एस सी वरमा डिसकस अडीपीपी में वह कोश्चन कर उग हॉन गाँगा इसके यह हैसी विर्माड के डाउट ताफ्ले फिर मैं आपको खौश्चन करवा और इसके इसको रब कर रहा हूं मैं अगला कोश्चन करके दिखाना राइट डाउन नेक्स्ट कोश्चन बचो अगला कोश्चन लिखो एक कपैस्टर एक बैटरी यह कपैस्टर इस फोर माइक्रोफेरट टैन वोल्ट टू माइक्रोफेरट पहला कपैस्टर यह दूसरा कपैस्टर फैंड चार्ज अन इच कपैस्टर हरे एक कपैस्टर पर चार्ज बता करो यह बच्चो हर एक पेस्टर पर चार्ज केल्कुलेट करो कैसे करेंगे यह एनी स्टुडेंट इसको 10 वोल्ट को कैसे डिवाइड करेंगे यह एंड क्या होगा अरे वेरी गुड अगर यह जीरो है तो यह भी यह भी जीरो वोल्ट यह जीरो वोल्ट और यह वाला अब इस कपैस्टर पर बच्चे मुझे चार्ज पता करना है बच्चों इस रूल को बोलते हैं ओपन लूप रूल डिस इस काल्ड ओपन लूप रूल हम किसी भी ब्रांच को उठाकर इंडिविजुली सॉल्व कर सकते हैं ओपन लूप रूल तो बच्चों इसमें मुझे पहले पे चार्ज बताओगे कितना होगा सी इंटू वी सी कितना है तू वी पोटेंशल डिफरेंस कितना है इसका पोटेंशल डिफरेंस जादा में से कम वला इधर यह 10 वोल्ट है 10 माइनस जीरो कर दो तो यह आगया 20 माइक्रो कुलम क्योंकि चार्ज तो इधर कोई जाएगा ना बच्चे ऐसे जाएगा ना चार्ज बैटरी से चार्ज निकलेगा बैटरी से ऐसे जाएगा इधर इधर तो यह ज्यादा है यह कम 10 माइनस जीरो अच्छे क्यों टू क्या होगा बच्चो कि कि पैस्टेंस कितनी है फोर पोटेंशल डिफरेंस कितना है टैन माइनस जीरो फुर्टी माइक्रो कोलों डैट इस यूर आंसर समझ आया तो अगला कोशन करते हैं इसको रब कर रहा हुगा यह वाला कोशन करके दिखाओ बच्चो एक बैटरी एक कपैस्टर फिर एक कपैस्टर फिर एक कपैस्टर फिर एक कपैस्टर फिरेक बैटरी यह वोल्ट है यह ठू मैकरो फेरट है यह to वोल्ट है यह two micro farad है यह भी मैक्रो फेरट है यह फाइंड चार्ज एक्रॉस एच कपैस्टर हर एक कपैस्टर के एक्रोस चार्ज बता करों को जल्दी से इस बच्चो ट्राइक करो यह एट वोल्ट को सबसे बड़ी बैटरी एट वोल्ट है इसको क्या लिखेंगे यह जीरो तो यह एट वोल्ट यह जीरो यह जीरो तो यह कितना हो जाएगा क्या नहीं बच्चे फिर तुम गल्द कर रहे हो यार एक बड़ी बैटरी उठानी है उसके दोनों एंड का प्टेंशल लिख लेना है यह जीरो वोल्ट है जब तक वायर प्लेन रहेगी तब तक प्टेंशल सेम रहेगा यह प्लेन वायर है तो यह पूरा जीरो होगा अगर यह जीरो है तो इसके रिस्पेक्ट में यह कितना होगा यह माइनस टू भी होगा अगर यह जीरो है तो इसके रिस्पेक्ट में यह कितना होगा तू भी होगा देखो समझ आई बात के नहीं आई आई आपको कि नियर्स पर चार्ज केंव न मां लेते इस पर क्यव्ड टू कि तो कितना होगा लिए पैंजसल डिफ्रेंगे प्ञाइट मायनस इदर को बैटरी से चार्ज जा रहा ना तो इदर को लिखेंगे एट ऌनिस करेंगे इस फ्लूस तो कितना आ गया 16 इंटू 2 32 माइक्रो कूलम क्यों 2 कितना होगा 8-0 16 माइक्रो कूलम क्यों 3 कितना होगा बच्चो एट माइनस टू इंटू 2 कितना होगया 6-12 माइक्रो कूलम क्यों 20 एगा क्यों 20 आएगा ओके एट प्लस 210 होगया ना 10 इंटू 220 सुरी येस बच्चो अगले स्टेप पे चलू अगर आपको ये प्रॉलम्स क्लियर होगी कि किसी भी कपैस्टर का पटेंशल हमने कैसे कैलकुलेट करना है तो इससे अगले स्टेप पर हम चलते हैं थोड़ा सा और टफ करते हैं कोश्चन को यह दो तिन लेवल में कॉश्चन आपको मिलेंगे अभी एक लेवल के कॉश्चन क्लियर हुए है इसको रब कर रहा हूं मैं लो बच्चो अगली कैटिगरी के कॉश्चन करते हैं कोश्चन ट्रो करो क्वश्चन करते हैं कि इसकोश्चन को सॉल्व करके देखो होता है कि नहीं होता ऐसे मैं आपको बता दूँ आप यह होना नहीं है प्राइब करो एक वार क्या दिक्क्तार यह स्कुश्चन को सॉल्व करने में पोटेंशल डिवाड़ करके देखो सॉल्व करने में पोटेंशल यह स्कुश्चन करते हैं हां जी बच्चों देखो इसको कैसे सॉल्व करना है हमने जा सुमजू कि और वह ईसको ट्राइगर के देखो इसको जीडू मालो तो यह जीरो हो गया यह सीरो गया यह सीरो हो गया यह जीरो हो गया तो क्या आप इस एंड का पटेंशल बताओ लिख सकते हो नहीं लिख सकते न कि बोलो कोई तरीका है लिखने का हांजी नहीं जीरो क्यों लिखेंगे बाई जो लास में टू ए उसके उपर जीरो गया नहीं बच्चे नहीं बात यह जहां से आपने स्टाट किया यह तैन को यह जीरो लिख लिए यह तो इस ही के रिसपेक्ट में लिखना है अगर यह जीरो है तो इसके रिसपेक्ट में आप इसके दूसरे end का potential लिख सकते हो, लेकिन वो आप नहीं लिख सकते हैं, इसके ही respect में, आप किसी भी battery से नहीं start कर सकते हैं, आपने एक battery से ही लिखने start करने हैं, minute 10 volt से ही लिखने start करने है, 10 का एक 0 तो एक 10, अगर ये 0 तो ये 0, ये 0 तो ये 4 लिख दिया, ओके, लेकिन अब 4 के बाद मैं इसको नहीं लिख सकता, क्योंकि capacitor आ गया, इसको नहीं लिख सकता, इसी तरह ये 0 था, ये 0 ये 0 तो मैं यहां नहीं लिख सकता, कितना हो इस एंड का potential पता करना है, इसको मैं माल लेता हूँ, इसका potential X, अगर इसका potential X है, तो माल लो इस तरफ ये एक junction है, यहां से charge निकल रहा है, माल लो ये इसका potential सबसे ज़्यादा है, तो यहां से charge निकला Q1, एक charge निकला Q2, एक charge निकला Q3 तो इस पॉइंट पर कितना पेटेंशल टोटल कितना चार्ज टोटल है डोटल चार्ज कितना था इस पर क्योट्री टोटल चार्ज था जंक्षन इसको बोलते हैं बच्चे जंक्षन जंक्षन वह होता है जिस पर एक से ज्यादा वायर्स कनेक्ट है यहां पर तीन वायर्स कनेक्ट है तो यह जंक्षन हो गया इस जंक्षन पर जो टोटल चार्ज होता है उसका सम जीरो होता है यानि जंक्षन पर कोई चार्ज नह जंक्शन लॉव इस लॉव इस पालड किर्चव जंक्शन लाव इसकस इन डीटेल नेक्स्ट चैप्टर करेंट में पढ़ेंगे डिटेल में इसको यह अगले चैप्टर की थोड़ी सी आपको फील देता है कि अगला चैप्टर हमने कुछ ऐसा करना है अब बच्छो चार्ज क्या होता है बताएगा कोई चार्ज क्या होता है क्यों किसके इकल होता है सी कितना ह इसका पैस्टर का अब बताएगा कोई इसका पैस्टर का कितना होगा यह एकस है यह फोर है तो पेटेंशाल डिफरेंट्स कितना होगा के इसका फिकतर का और फॉर पेल मआइस फोला स्क्रेशाइंस किनी हो गी एकस- आरेand ईप्लस अब जो इस का बताओ यह चार्ज क्यों थ्री जा रहा है नीचे अगर चार्ज क्यों थ्री नीचे जा रहा है स्वरी यह अगर प्टेंशिल एक्स है तो यह वाला प्टेंशिल कितना होगा यह तो सकते हो ना अब यह आगर उपर वाला एक्स है तो यह कितना हुगा है जो कि एनी स्ट्टेंट यह बट्ट अरे वेरिज यह होगा हमारे पास कुछ नहीं होगा बच्चे यह ओगा टू प्लस एक्स से तो पலस беспर्म, पीनास करो कितना रहा हुँ है हँ pedals कि यह मेरे पास हुआ कि नहीं सुरी हम इसमें से माइनस करेंगे ना बड़े में से चोटा माइनस करते है तू प्लस एक्स तो बन गया ठीक है तू प्लस एक्स आएगा बच्चे करें इसो प्लस आइक्स डिस एक्स बने इस इस से एक्स की वैलि粉 निकाल लो अगर मुझे प्ता लग गया तो मैं इसका तो चार्ज पता करी सकता हूं अब कईवण कितना होगा अब तो मेरे लिए कोई टफ ही नहीं है जीरो क्या उटू कितना होगा यह क्या उटू था कितना हो गया माइनस ट्वैल्व माइक्रो कॉलों क्या उथ्री कितना हो गया लो बचो कि एक कोशन ट्राइक रहो आप इसके साथ का मैं इसको रप कर रहा हूं अगर आपने नूट कर लिया क्यों लुट कर लो कोश्शन रप कर रहा हूं थोड़ असा डफ कोश्शन था अगर आपको समझ आ गया ना पहले एक्स कैसे निकालना फिर आप यह कोश्चन की कैटेगरी वी कर लोगे कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब ए ए है एन व्लत टू व्ल्ट फॉर विल्ट माइक्रो फैरेट वन मैक्रो फैरेट ठाइन चार्ज अप्रोस ईच पैसटर एक वेसटर पर चार्ज पता कर लिया और करो जल्दी अगला कोश्चन प्राइब करो आप करो आपकी तो आपकी आप की एक आपकी एक जंगार शवक्शन अगल में प्राइब का जापकी है हुआ है आप मैं जी करें तरह रहे हो ट्राइग क्यों यह क्या है जीरो तो यह टू वर्ल्ट यह जीरो तो यह कितना होगा बच्चो माइनस फॉर यह जीरो तो यह कितना होगा इसको एक्स माल लेंगे तो यह मेरा क्यों हो गया यह मेरा इदर को क्यों थ्री हो गया क्यों यह तो तुम थ्री तिनों चार्जीस का समझीरो यह इनी एक्स माइनस एक्स माइनस लिए टैन इंटू वन फलस वह लुद्टू एक्स माइनस टू इंटू वन एक्स माइनस माइनस प्लस फोर इंटू वन इस एक्स की वैल्यू निकालो एट वाय थ्री वोल्ट आगी अगर मुझे एक्स की वैल्यू पता लग गई कैलकुलेट क्यों यह मेरा क्यों था और यह मेरा क्यों को के बच्चों डैट्स ओल फॉर टुड़े टुमारों विल डिस्कस डाउट्स आप ऐसी वर्मा के कोशन्स करना कंप्लीट और डी पीपी ठीक है ओके बाए टेक क्यार है